Hello friends, R M S online classes में आपका स्वागत है। आज हम केमिस्ट्री लेके आए हैं आप लोग के बीच, जो कि CLASS 10TH के एग्जाम देने वाले हैं। केमिस्ट्री में acid base and salt chapter का नाम है, जिसमें कि आप लोग के लिए ऑब्जेक्टिव लेके आए हैं। तो आप लोग ध्यान दीजिएगा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट previous year objective है। आप लोग थोड़ा सा अच्छा से इस वीडियो को देखिएगा, इस वीडियो के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और थोड़ा शेयर भी कर दीजिए, ताकि सभी तक पहुंच सके जो भी एग्ज़ाम देने वाले हैं इस बार। तो बहुत इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है। तो देखिएगा पहला क्या कहता है, अम्ल और क्षार आपस में अभिक्रिया कर क्या बनाते हैं। अम्ल और क्षार आपस में अभिक्रिया करके आप लोग जानते हैं लवण बनाता है। क्या बनाता है? लवण। तो इस तरह से क्या याद रखना है, लवण बनाता है, ठीक है, लवण। अगला कहता है बुझा हुआ चूना का सूत्र। बुझा हुआ चूना का सूत्र सी ए ओ एच का होल टू, सी ए ओ या सी ए सी ओ थ्री या सी ए। तो यहाँ पर क्या है, कैल्शियम ऑक्साइड है, यहाँ पर कैल्शियम कार्बोनेट या कैल्शियम, कैल्शियम है या सी ए ओ एच यानी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो यहाँ पर यही हो जाएगा सी ए ओ एच कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। अगला है निम्न में कौन भस्म नहीं है। कहता है भस्म नहीं है, भस्म नहीं यानी क्षार नहीं है, कौन सा? तो सी ए ओ थ्री भस्म हो गया। यहाँ पर देखिए, और यहाँ पर एन ए सी एल और यहाँ एन ए ओ एच, ये भी भस्म है, यहाँ पर इधर भस्म हो जाएगा। एन ए सी एल ये तो लवण हो जाएगा, एन ए सी एल क्या हो जाएगा, लवण। तो इस तरह से भस्म नहीं है, बी नंबर, ठीक है। अगला कहता है, देखिएगा ध्यान से इसको, ऑब्जेक्टिव, टोटल ऑब्जेक्टिव इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर टोटल है, देख लीजिए साइड में लिखा हुआ है। निम्नलिखित यौगिकों में कौन अम्ल है। इसमें आप लोग जानते हैं अम्ल कौन सा है। अम्ल किसको कहते हैं, जो कि जल में घुलकर एच प्लस आयन देता है, और जिसके आगे में हम बताए थे पहचानने का नियम। जो भी बच्चा स्टूडेंट नहीं देखे हैं अम्ल का वीडियो, अम्ल क्षार लवण का वीडियो, वो देख सकते हैं पीछे प्रीवियस ईयर वाला में, ठीक है। और यहाँ पर देखिए निम्नलिखित, निम्नलिखित यौगिक में कौन अम्ल है, सी यू ओ तो अम्ल नहीं है, जिसके आगे में एच रहेगा वही अम्ल हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए इसके आगे में क्या है, एच है, इस तरह से अम्ल हो जाएगा ये, ठीक है। अगला ध्यान दीजिएगा, कहता निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक सूचक है। मेथिल ऑरेंज प्राकृतिक नहीं है, फेनोप्थलीन भी नहीं है, इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर यह हल्दी हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा, हल्दी। हल्दी क्या है, प्राकृतिक सूचक। ये सब डायरेक्ट ऑब्जेक्टिव आता है आप लोग को, इसलिए ध्यान से ये सबको देखना है। कहता और धातु के ऑक्साइड क्या होते हैं, क्षारीय होते हैं। और धातु के ऑक्साइड क्या होते हैं, क्षारीय कि अम्लीय। और धातु के ऑक्साइड अम्लीय होते हैं, और धातु के ऑक्साइड अम्लीय होते हैं, और धातु के ऑक्साइड क्षारीय होते हैं। उल्टा होता है, दिमाग में रखना है, ठीक है। यहाँ पर अधातु के ऑक्साइड अम्लीय होते हैं, और धातु के ऑक्साइड अम्लीय होते हैं, और धातु के ऑक्साइड क्षारीय होते हैं, धातु के ऑक्साइड क्षारीय होते हैं। अगर धातु के ऑक्साइड कहता है तो क्षारीय मारते हैं, और धातु के ऑक्साइड अम्लीय होते हैं, याद रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन क्षारीय ऑक्साइड है। कहता है कौन क्षारीय ऑक्साइड है, एस ओ टू तो नहीं है, एन ओ टू भी नहीं है, पी टू पी टू ओ फाइव ये भी नहीं है, एन ए टू ओ यही हो जाएगा, एन ए टू ओ। जिंक तथा सल्फ्यूरिक अम्ल के बीच अभिक्रिया से निम्नलिखित में से कौन सी गैस निकलती है? जिंक और कहता है सल्फ्यूरिक अम्ल को अभिक्रिया करता है, जिंक यहाँ पर क्या हो गया, धातु हो गया, और सल्फ्यूरिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल तो अम्ल हो गया, तो यहाँ पर जो है जिंक और यानी जिंक यानी धातु और अम्ल जो है अभिक्रिया करता है तो उसके बीच में कहता है कौन सा गैस निकलता है। जानते हैं, हम बता चुके हैं, धातु जब अम्ल से अभिक्रिया करता है तो हाइड्रोजन गैस मुक्त करता है। कौन सा गैस? हाइड्रोजन गैस। तो यहाँ पर याद रखना है हाइड्रोजन गैस, ठीक है। अगला इसी प्रकार का ऑब्जेक्टिव देखिए, ध्यान दीजिएगा। कहता निम्नलिखित में से किस विलयन का उपयोग दीवारों की सफ़ेदी करने के लिए किया जाता है? दीवारों की सफ़ेदी करने के लिए कहता है C A H C O three का होल टू या सी ए ओ एच या एन ए ओ एच या N A H C O three. तो यहाँ पर याद रखना है सी ए ओ एच का होल टू, ठीक है। इसी का प्रयोग किया जाता है दीवारों को सफ़ेदी करने के लिए, इसको दिमाग में रखना। अगला कहता है एक छात्र जांच परखनली में लिए गए सोडियम बाइकार्बोनेट के तनु विलयन में सार्वभौमिक सूचक की कुछ बूंदें मिलाता है, तो निम्नलिखित में से कौन सा रंग दिखाई रंग दिखेगा? तो यहाँ पर याद रखना है हरा दिखेगा। कैसा दिखेगा? हरा। अगला क्वेश्चन, अगला ग्यारह नंबर कहता है जब लिटमस विलयन न विलयन न तो अम्लीय हो और न ही क्षारीय हो, तब इस विलयन का रंग कैसा होगा? तो कहता है ना ही अम्लीय हो ना ही क्षारीय हो तो इस विलयन का रंग बैगनी हो जाता है। कैसा होता है? बैगनी। इसको दिमाग में रखना है, ठीक है। अगला question N A O H, N A O H, N A O H जानते हैं क्या है? ये तो जिसके पीछे में ओ एच रहता है उसको क्या बताए थे? क्षार कहते हैं। उसको क्या कहते हैं? क्षार। और जिसके आगे में एच रहता है उसको अम्ल कहते हैं। अगला क्वेश्चन है तेरह नंबर, सोडियम कार्बोनेट के जलीय घोल में मिथाइल ऑरेंज का घोल मिलाने पर घोल का रंग परिवर्तन होकर कैसा हो जाता है? तो घोल का रंग यहाँ पर पूछ रहा है तो कौन सा हो जाएगा? पीला कि लाल कि हरा कि नीला? तो यहाँ पर पीला हो जाता है। कैसा हो जाता है? पीला। इसको दिमाग में रखना है, ठीक है। इसी प्रकार से अगला कहता है जब सोडियम हाइड्रोक्साइड जिंक से अभिक्रिया करता है तो कौन सा उत्पादक बनता है? उत्पादक कहता है कौन सा बनेगा? जब कौन जब कौन सा करता है? यहाँ पर N A two Z N O H two या फिर N A two Z N O H two, यहाँ पर ये लास्ट बन जाएगा, ठीक है, यही याद रखना है। अगला क्वेश्चन है तेरह नंबर, ध्यान दीजिएगा। तेरह नंबर क्या कह रहा है? कहता है लिटमस विलयन बैगनी रंजक होता है जिसे निकाला जाता है। लिटमस जो है कहता है कैसा होता है? बैगनी रंजक होता है जिसे निकाला जाता है लाइकेन से। कहाँ से निकाला जाता है? लाइकेन से, ठीक है। इसी प्रकार से अगला देखिए, कहता है जल में घुलनशील भस्म क्या होते हैं? जल में घुलनशील भस्म क्या होते हैं? क्षार होते हैं, अम्ल की क्षार की लवण की इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर जानते हैं आप लोग जल में घुलनशील भस्म क्षार होते हैं, ठीक है। निम्नलिखित में कौन संक्षारक अम्ल है? संक्षारक अम्ल का पूछा है, तो यहाँ पर मेथेनोइक की सल्फ्यूरिक अम्ल की एथेनोइक की इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर जानते हैं आप लोग सल्फ्यूरिक अम्ल, कौन सा अम्ल? सल्फ्यूरिक अम्ल संक्षारक। अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन क्या होता है? अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन अम्लीय होता है। अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन अम्लीय होता है, ठीक है, इसको याद रखना। अगला कहता है बैटरी का अम्ल। बैटरी का अम्ल जानते हैं, बैटरी में सांद्र H two S O four रहता है ना, यहाँ पर याद रखना है बैटरी का अम्ल इसको ही कहते हैं H two S O sulphuric अम्ल को। लौंग तेल किस प्रकार का सूचक है? लौंग तेल जो है गंधिया सूचक है। कैसा है? संश्लेषित नहीं, गंधिया सूचक है। तो यहाँ पर जो है हम लोग बीस ऑब्जेक्टिव किए हैं और ऑब्जेक्टिव है जो कि थोड़ा सा नीचे है, इधर देखिएगा अच्छा से ध्यान दीजिएगा। पहला यहाँ पर कहता है कोई घोल नीले लिटमस को लाल कर देता है तो घोल का पीएच मान क्या होगा? कहता है घोल जो है नीला को नीला क्या करता है? लाल, और नीला जानते हैं, और नीला, और से अम्ल, नी से नीला को लाल करता है, कौन करता है? अम्ल। तो यहाँ पर इसका पीएच मान क्या होगा? दो ना, यानी इसमें देखिए नौ तो इस क्षारीय हो जाएगा, सात उदासीन हो जाएगा, दस भी क्षारीय हो जाएगा, इसलिए अम्लीय होगा तो अम्ल का पीएच मान सात से कम होता है। अगला ऑब्जेक्टिव देखिए क्या करता है, अगला नंबर ध्यान दीजिएगा, दूसरा नंबर कहता है अम्ल, अम्लीय वर्षा के जल का पीएच मान। अम्लीय वर्षा का जल का पीएच मान जानते हैं आप लोग 5.6 या 5.6 से कम या 5.6 से अधिक या 7, जानते हैं 5.6 से कम ही होता है, ठीक है। अगला कहता है सिरका में निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल पाया जाता है? सिरका हम बताए थे ट्रिक, ट्रिक वाला जो भी वीडियो नहीं देखे हैं हमारा अम्ल क्षार का जो है अम्ल के किसमें कौन सा अम्ल पाया जाता है उसको ट्रिक में देखिए शॉर्ट में हम डाले हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, उससे एक दो नंबर ऑब्जेक्टिव आएगा ही, हर एक साल आता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है सिरका में कौन सा अम्ल, सिरका बताए थे, सिरका यानी सिर में क्या गिरा देंगे? एसिटिक, तो एसिड गिरा देंगे तो एसिटिक अम्ल, सिर में कौन सा अम्ल? सिरका में एसिटिक अम्ल, याद रखना है। चींटी के डंक में, चींटी जो है ना वो फॉर्म में होता है, इसीलिए बताए थे फॉर्मिक अम्ल, लेकिन उसके डंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? उसके डंक में मेथेनोइक अम्ल पाया जाता है या एथेनोइक या सिट्रिक या ऑक्जेलिक, आप लोग बताइए इसको। तो यहाँ पर मेथेनोइक अम्ल, कौन सा अम्ल? चींटी के डंक में याद रखना है कौन सा अम्ल, वैसे फॉर्मिक अम्ल पाया जाता है लेकिन उसका नाम जो है मेथेनोइक अम्ल कहते हैं उसका, क्या कहते हैं? मेथेनोइक अम्ल। अगला देखिए, कहता मधुमक्खी का डंक एक अम्ल छोड़ता है जिसके कारण दर्द और जलन का अनुभव होता है, यह अम्ल क्या है? मेथानोइक अम्ल। मधुमक्खी का या किसी का डंक में, चींटी के मेथानोइक, दोनों में क्या होता है? मेथेनोइक अम्ल ही होता है। अगला, निम्नलिखित में से किसके कारण अम्ल वर्षा होता है? तो सब कोई जानते हैं अम्ल वर्षा होने का कारण सल्फर डाइऑक्साइड है, S O two, sulphur dioxide. Toothpaste करता है क्या है? टूथपेस्ट क्या होता है? ये तो जानते हैं क्षारीय होता है, क्योंकि हमारे मुंह में अम्ल का मात्रा हो जाता है, इसलिए यहाँ क्षारीय, दोनों मिलकर तब ना उदासीन बनाएगा, ठीक है। टूथपेस्ट क्या होता है? क्षारीय होता है। अगला क्वेश्चन, अम्लीय विलयन का पीएच मान। अम्लीय विलयन का पीएच मान आप लोग जानते हैं सात से क्या होता है? कम, और क्षारीय विलयन का पीएच मान सात से अधिक, और उदासीन सात, ठीक है। शुद्ध जल का पीएच मान, शुद्ध जल का पीएच मान छः होता है, सात की आठ की नौ, ये तो जानते हैं सात होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सब। अगला, हमारे शरीर पीएच के कितने परास के बीच कार्य करता है? हमारा शरीर जो है कहता है कितने परास, छः से छः पॉइंट आठ या सात से सात पॉइंट आठ, यही होता है सात से सात पॉइंट आठ के बीच हमारा शरीर। कोई विलयन लाल लिटमस को नीला कर देता है तो इसका पीएच क्या होगा? लाल को क्या कह रहा है? नीला, तो यह क्षारीय होना चाहिए। अभी बताए थे ओ नीला, ओ से अम्ल नीला को लाल करता है, यहाँ लाल को नीला कर रहा है, तो क्या होगा? क्षार होगा। क्षार का पीएच मान जानते हैं सात से क्या होगा? अधिक होगा, तो यहाँ पर जो है क्या हो जाएगा? यहाँ पर दस हो जाएगा। निम्न में कौन प्रबल अम्ल है? प्रबल अम्ल हम बताए थे, याद रखना है तीन तीन तो प्रबल अम्ल है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। H C L, H two S O four, H N O three, यानी सभी हो जाएगा, इनमें से सभी, ये तीनों हैं जो कि प्रबल अम्ल है, ठीक है। इसको कहते हैं हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, इसको सल्फ्यूरिक अम्ल, इसको नाइट्रिक अम्ल। यहाँ पर इनमें सभी कौन हो जाएगा? इनमें सभी। अगला कहता है किसी भी उदासीन विलयन का पीएच मान सात होता है। उदासीन विलयन का पीएच मान सात, उदासीन तो सात होता है तो उसका पीएच मान कहता है कितना होता है ना, पाँच की छः की सात, सात हो जाता है। निम्नलिखित में से पीएच का कौन सा अम्ल, कौन सा मान क्षारक विलयन का मान होता है? क्षारक तो जानते हैं सात से अधिक होना चाहिए, तो इसके लिए यहाँ पर ये तो होगा नहीं, यहाँ क्या हो जाएगा? तेरह हो जाएगा। मिल्क ऑफ मैग्नेशिया का पीएच मान जानते हैं ये भी क्षार होता है, एम जी ओ एच का होल टू, ठीक है, मिल्क ऑफ मैग्नेशिया यही होता है। तो यहाँ पर जो है याद रखना है आप लोग को, तो इसका जो है कौन सा हो जाएगा? सात से अधिक यानी कि साढ़े दस, दस पॉइंट पाँच। कहता है अगला, किस पीएच का मान, किस पीएच मान वाला विलयन सबसे अधिक अम्लीय होता है? जानते हैं आप लोग, जिसका पीएच मान सबसे कम होगा वही ज़्यादा अम्लीय होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सबसे कम क्या है? वन है, इसलिए इसका जो है ये सबसे अधिक अम्लीय। दही में जानते हैं कौन सा अम्ल होता है? दही में, दही बताए थे, दही या दूध लेट के नहीं खाना चाहिए, तो याद रखना लैक्टिक अम्ल, दही या दूध लेट के नहीं तो लैक्टिक अम्ल, ठीक है। तो इस तरह से हम जो है वीडियो इस तरह से बना रहे हैं, इसको ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है।